Okay, let's start without wasting time. Market में अगर आप देखोगे तो एक आपको ब्रेकडाउन का सिनेरियो दिख रहा था, लेकिन अभी आप इस जो चीज़ इंपॉर्टेंट है, आप बैंक Nifty देखो, यहाँ पे इसने एक डोजी बनाई है, ठीक है। तो अपने को थोड़ा सा अलर्ट रहना है, मतलब एग्रेसिव सेल भी करेंगे तो, क्योंकि यहाँ पे आपकी जो लास्ट में बाइंग आई है ना, ये थोड़ा सा आपका ये है शॉर्ट सेलर्स का कॉन्फिडेंस को लूज करेगा। अभी देखेंगे कहाँ कहाँ पे क्या क्या लेवल आ रहे हैं। सबसे पहले क्या चीज़ है, मार्केट आपका ऊपर जा रहा है। अच्छा एक चीज़ और है, पता है क्या, अभी LIVE TRADING में मैं ये बता रहा था कि जब यहाँ पे मार्केट गिर रहा था ना, तो हम लोगों ने शॉर्ट का ट्रेड नहीं लिया था, एक बाय का ही ट्रेड था। आ, मैं बताता हूँ कहाँ पे। यहाँ पे जब ये गिर रहा था ना, तो भी एक पॉइंट आना था कि जहाँ से रिकवरी आनी थी, करेक्ट। हम लोग डिस्कस कर रहे थे क्यों, because कभी भी ना गिरावट को अगर सस्टेन करना होता है, ये नहीं कह रहा हूँ कि गिर नहीं सकता, इम्पॉसिबल है, मार्केट में सब कुछ पॉसिबल है, लेकिन विक्स बढ़ना चालू रहती है, इंडिया विक्स, वो इंडिया विक्स बढ़ी नहीं रही थी, उल्टा आपका गिरी ही है, ठीक है। मार्केट में यहाँ पे रिकवरी आ सकती थी, यहाँ आ सकती थी, कहीं भी आ सकती थी, बस आने तो थी, ठीक। हम लोगों ने सबसे पहले खुलते ही शॉर्ट किया। अलग से आपको वीडियो का थंबनेल दिख रहा होगा, ठीक है। ये लाइव में ही हम लोग ट्रेड कर रहे थे कि नौ पंद्रह पे एग्जैक्टली इस टाइम पे नाइन थर्टी सिक्स सेकेंड पे शॉर्ट का ट्रेड लिया, वो अच्छा खासा यहाँ पे चला अपना, ठीक। अभी आप देखोगे वापस फिफ्टीन मिनट्स पे आते हैं और देख, पहले वनडे पे आते हैं, फिर अपना थोड़ा सा कहाँ ओपनिंग हुई वो इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ओपनिंग अगर इस कैंडल के हाई के ऊपर होती है, फिर मार्केट मेरे को अप ट्रेंड की तरफ मैं करूंगा कि मार्केट आपका ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी लगाऊंगा, ठीक है, और वो आपको फिर आपको ऊपर की तरफ तेजी से आएगा, because ये आपको एक फॉल्स ब्रेकडाउन की कैंडल आएगी, ठीक है। तो ये अपना बैंक Nifty का प्लान है। पहले अगर ओपन गैप अप होती है, वेरेज अगर गैप अप ओपन कहाँ होती है, यहीं कहीं होती है, तो थोड़ा सा वेट करना है, because ये सारे आपके सेलर्स के एरिया एक्टिवेट हो जाएंगे। इसके ऊपर अगर होती है तो मैं वेट करूँगा कि मार्केट वापस से इस पे आए, कहाँ पे मैं फिर से मार्क करता हूँ, लेट से गैप अप होती है इसके ऊपर, तो मैं मार्क करूँ क्या वापस आती है, वापस आती है फिर ऊपर जाती है, तो मैं इसको हाफ क्वांटिटी में, यहाँ पे हाफ क्वांटिटी में करूँगा ओपनिंग रेंज पे, और वेट करूँगा यहाँ पे कोई मिल जाए पॉजिटिव एक्शन अगर इसके ऊपर होती है। वेयर एज अगर इसके ऊपर खुलती है, यानी सेवन हंड्रेड टेन के ऊपर खुलती है, तो फिर मैं डायरेक्टली ओपनिंग रेंज ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी को यूज़ कर लूँगा। पाँच मिनट का कैंडल है, ब्रेकआउट आएगा तो वैसा करके, ठीक। तो अच्छा अपने को शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है। शॉर्ट कहाँ करना है फ्रेश, देखो कहाँ पे आपका ब्रेकडाउन आया था उस लेवल पे, वो ब्रेकडाउन का लेवल कौन सा है, समवेयर अराउंड इस जगह पे 45,850 के आसपास, ठीक है। 850 के आसपास से 850 और 950 के बीच का जो है वो आपका सेलर्स का जोन है, तो वहाँ पे थोड़ा सा अपने को वो रखना है। प्रॉफिट बुकिंग भी कर सकते हो उस जोन में अगर बाय किया हुआ है, या फिर फ्रेश सेलिंग का कोई नेगेटिव एक्शन मिलेगा तो वो भी कर सकते हैं, आ, सेल भी कर सकते हैं। अगर मार्केट वापस से इसके नीचे आना शुरू करता है, let's say आपका साइडवेज खुला, मार्केट नीचे आके वापस से, तो अगेन आपको 45,200 के नीचे, थ्री टू फिफ्टी के नीचे फिर एक मूव मिल जाएगा, ठीक है।
ये हो गया अपना बैंक Nifty का। साइडवेज खुलेगी, इसके ऊपर का बाय करना है कौन सा लेवल, 45,550 के ऊपर, ठीक है। 60-70 पॉइंट का एसएल डालेंगे और यहाँ तक के अपने टारगेट हो जाएंगे अगर साइडवेज खुलती है। अगर साइडवेज खुल के नीचे जाती है, एक चीज़ याद रखना, ये फॉल्स ब्रेकडाउन था, ठीक है। पहले ये मार्केट यहाँ पे गिरा, यहाँ पे लोगों को फंसा दिया, ठीक। मैं आपको बताता हूँ हमने क्या ये ट्रेड लिया था, उसके बाद हम लोगों ने इस जगह पे शॉर्ट किया था। क्यों किया था? Because market ने यहाँ पे ब्रेकडाउन दिया, रेजिस्टेंस लिया, मतलब जो प्राइस एक्शन बनता है, ध्यान समझना। मार्केट नीचे आया, यहाँ पे सपोर्ट ले रहा था, बार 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 ले रहा था, ब्रेकडाउन दिया, ब्रेकडाउन देने के बाद वापस से यहाँ पे ही इसने रेजिस्टेंस लिया। जब ये नीचे आया तो अपने को शॉर्ट बीच में प्रॉफिट दिख रहा था, बट वो अपना ट्रेलिंग एसएल को उसने हिट कर दिया, ऊपर की तरफ लास्ट में भागता हुआ चला गया, ठीक। सपोर्ट का काम क्या कर रहा है, 45,330, ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट का जोन है। या तो यहाँ से कोई पॉजिटिव एक्शन मिले बाय का तब देखेंगे, अगर ये टूटता हुआ दिखता है तो फिर आपको 45,300 की जब टूटेगा तो कंफर्मेशन मिल जाएगी, ठीक। और इसके ऊपर अपना वापस से बाइंग का ट्रेड बन रहा है। आते हैं Nifty के चार्ट पे। Nifty भी आपका नीचे स्ट्रगल, हमने क्या करा, आपको लास्ट का दिन याद होगा कि 19,550 एक स्ट्रॉन्ग बाइंग जोन है, मतलब बायर्स को अगर वहाँ पॉजिटिव एक्शन मिलता है तो ज़रूर से बाय का एक बार अटेम्प्ट करना चाहिए, क्योंकि आपको वो मिलेगा, ठीक है। हाँ, हमने क्या किया था ध्यान समझ, मार्केट आपका नीचे आया, उसके बाद हम लोगों ने इस जगह पे बाय किया था, ठीक है। ये बीच में अच्छा प्रॉफिट दे रही थी हमें, सिक्स हंड्रेड सिक्सटी सिक्स तक गई थी, लेकिन मैंने आपको बताया कि मेरी ट्रेलिंग करने की आदत है। कल लाइव ट्रेडिंग कर रहे थे हम लोग, तो ट्रेलिंग कर रहे थे तो ट्रेलिंग एसएल आपका फिर इसमें भी हिट हो गया। अगर मैं बात करता हूँ, इसमें आपका ब्रेकडाउन लेवल क्या था, ये लेवल था, इसके नीचे ये वाली कैंडल फॉल्स ब्रेकडाउन की कैंडल थी, फिर मार्केट ऊपर गया, हॉल्ट किया, फिर आपका ऊपर गया, यानी कि ये एरिया जो है ये आपका नो ट्रेडिंग जोन है। अगर आता है तो एक्यूमुलेशन करने के बाई की अपॉर्चुनिटी मिलेगी 550 से लेके 580 के बीच में, ठीक है। किसी भी कारणवश अगर 525 टूटता है तो बाइंग की साइड नहीं रहना, फिर आपको नीचे के लेवल दिखेंगे 480, 470, 450 के आसपास के। बाय कहाँ करना है, इसी लेवल के ऊपर मार्केट निकलेगा 675 के ऊपर, तो आपको फिर बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिल जाएगी एक जगह ये, या फिर एक जगह आपका इस जगह पे कोई पॉजिटिव एक्शन मिले तो बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलेगी, ठीक। सिंपल। क्यों है ऐसा जोन बन रहा है? अब प्रॉब्लम कहाँ आती है मालूम है, जब मार्केट ऊपर से नीचे आता है ना तो मल्टीपल सपोर्ट्स लेता है, और ऊपर जाता है तो मल्टीपल रेजिस्टेंस लेता है। ये गैप अप खुल जाए इसके ऊपर तो मजा आ जाएगा। क्यों? Because ये सारे शॉर्ट सेलर्स खुलते ही ट्रैप हो जाएंगे, फिर ओपनिंग रेंज की ब्रेकआउट स्ट्रेटजी बहुत अच्छा काम करेगी उस केस में, ठीक। वेयर ये अभी आपको एक इनसाइड बार मिल रही है। अगर क्लोजिंग बैंक Nifty की 45,300 के नीचे होती है, ठीक है, और इसकी कैंडल आपकी इसके नीचे होती है 19,550 के नीचे, तो फिर आपको बड़ा नीचे की तरफ थोड़ा सा अच्छा मूव मिल जाएगा। इसमें 400-500 पॉइंट फ्रेश मिलेंगे और इसमें भी आपका 100-150 पॉइंट का आराम से मूवमेंट नीचे का मिल जाएगा। अभी प्राइस एक्शन क्या बन रहा है, वापस से नेगेटिव होगा, आपको दिख रहा होगा कहाँ पे ये लेवल आ रहा है, 600 के आसपास, 580 से 600 के आसपास, ठीक है।
ये अपना सिंपली Nifty हो गया। तो कहाँ पे बाय करना है, तीन केसेस होंगे, gap up, gap up, sideways और आपका break down, gap down. Gap down लगेगा फिर आपको नीचे की तरफ ट्रेड मिलेगा, बिकॉज आपको अगेन आपका इनसाइड बार का कंफर्मेशन हो जाएगा। नीचे टूटते ही कौन सा लेवल 570 का लेवल टूटेगा तो शॉर्ट का मिल जाएगा अगर गैप डाउन खुलता है। अगर आपका साइडवेज खुलता है तो वेट करेंगे, या तो इसके नीचे शॉर्ट करेंगे या इसके ऊपर बाय करेंगे। ये सिंपल स्ट्रेटेजी अपनी रखेंगे। अगर गैप अप खुलता है तो ओपनिंग ब्रेकआउट की स्ट्रेटेजी लगाएंगे, यहाँ के आसपास आपका सपोर्ट एरिया जाएगा। सिंपल। चलते हैं ऑप्शन चेन पे। नाउ ऑप्शंस का डेटा क्यों देखते हैं, ताकि हम जो चार्ट पे प्लान कर रहे हैं वो थोड़ा सा वही सपोर्ट रेजिस्टेंस ऑप्शंस में भी मिल रही है या नहीं मिल रही है, उससे कंफर्मेशन हो जाता है। सबसे ज़्यादा आपकी पुट्स कहाँ बैठी है, सबसे पहले ये देखो 75 लैक्स पे, ठीक है, 75 लैक्स पे आपकी सबसे ज़्यादा पुट्स बैठी हैं, सॉरी 19,600 पे सबसे ज़्यादा बैठी है 75 लाख, ठीक है, 46 लाख, 39 लाख, 14 लाख, और यहाँ पे आपका कॉल राइटिंग और पुट राइटिंग है, यानी कि ये रेंज आपकी ऊपर ये 750 आ रही है और नीचे की 500 आ रही है, ठीक है। ये रेंज को प्ले कर सकते हैं, 500 के आसपास कोई पॉजिटिव एक्शन और 750 के आसपास कोई नेगेटिव एक्शन, ठीक है। यानी कि अगर मैं बाद में बाय करता हूँ 650 के ऊपर निकलने पे बाय करता हूँ मार्केट को six, six seventy five, six seventy के आसपास पार कर, निकल कर पार करता हूँ, तो 750 would be my great area to book the profits, ठीक है। आपने कभी-कभी देखा होगा कि हम लोग सारी साइड्स पकड़ते हैं, मार्केट ऊपर गया, नीचे आया, ऊपर गया, हम लोगों ने ये वाले पे भी ट्रेड लिया बाय का, इस पे भी सेल कर लिया, इस पे भी बाय कर लिया। क्यों लिया? वो इसी स्ट्रेटेजी पे होता है। क्या होता है, आपको बाइंग का ट्रेड मिला, आपने प्रॉफिट बुक किया, 750 के आसपास कोई नेगेटिव एक्शन मिला, वहाँ शॉर्ट कर दिया, तो दो ट्रेड अगर मिल जाते तो फिर अच्छा होता है, दो स्विंग मिल जाते हैं तो ठीक। Bank Nifty पे आते हैं। Bank Nifty की अगर मैं बात करता हूँ तो 45,200 आपका 10 लाख, 9 लाख, 7 लाख, 45,000 का मुझे 500 का साफ साफ स्ट्रेडल दिख रहा है, आपको भी दिख रहा होगा। क्या ये वाली कॉल भी शॉर्ट करके गए और ये वाली पुट्स भी ऐड हुई है। 500 पॉइंट ऊपर, यानी कि वीकली रेंज कितनी आएगी, 45,100, 46,000 ऊपर की, ठीक है। इससे वीकली रेंज से क्या होता है, कभी मान लो कल परसों में आती है तो यहाँ पे आपको एक शॉर्टिंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है, यहाँ पे आपको एक बाइंग की अपॉर्चुनिटी मिलती है। मार्केट आपके बोथ साइड मूव सबको देखने को मिल रहा है। अगर कल डोजी ना बन के क्लोजिंग नीचे देता है ना, तो लास्ट में आया तेजी नहीं आती, तो फिर आपको उस केस में, अ, मार्केट में वो मंदा प्योरली बोलता है, because 20 day moving average कितना आ रहा है Bank Nifty का 45,330 के आसपास का, और इसमें आ रहा है आपका, अ, 19,520 के आसपास का। ये आपके 20 डे मूविंग एवरेज है। हमेशा याद रखना 20 डे मूविंग एवरेज एक सपोर्ट का काम करता ही करता है। वन डे के चार्ट पे देखोगे तो मिलेगा ये, ठीक है, तो वो काम करेगा ही करेगा। फिर Nifty भी फटाफट से देख लेते हैं, लेवल्स उसके भी निकल आएंगे। फिर Nifty की अगर बात करते हैं तो 18 लाख आपकी कॉल्स, 8 लाख, 16 लाख, ठीक है, 9 लाख, 7 लाख, ये यानी 20,300 इज अ भी हर्डल, ठीक है, 20,325 थर्टी ये क्रॉस करेगा तो याद रखना, अगर आप मॉर्निंग में नाउ नाइन फिफ्टीन पे ट्रेड नहीं देता हूँ मैं ये कभी कि नाइन फिफ्टीन पे लेना नहीं लेना है, लेकिन आप उसमें ओपनिंग रेंज की स्ट्रेटेजी को यूज़ कर सकते हो, ठीक है। पाँच मिनट रेट टूटेगा, ट्रेड मिल जाएगा। Support area major support twenty thousand obviously आपका राउंड लेवल तो वो मेजर सपोर्ट होता है, और ट्वेंटी थाउजेंड फोर हंड्रेड आपका सबसे ज़्यादा कहाँ बैठे फाइव हंड्रेड पे बैठे हैं, तो वो ऑब्वियसली आपकी इतनी बड़ी वीक की रेंज आ जाती है निकल के, ठीक है। वीक की रेंज निकलने से क्या फ़ायदा होता है कि आपको इंट्राडे इसमें जब भी आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हो तो आपको एक माइंड में साइकोलॉजी रहती है कि यार ट्वेंटी थाउजेंड फिफ्टी का लेवल आपका इंपॉर्टेंट एरिया है एज पर वीकली जो स्टार्टिंग में हम लोगों ने देखा था। सेम चीज़ ट्वेंटी थाउजेंड फाइव हंड्रेड पे अगर आती तो अपना प्रॉफिट तो एटलीस्ट बुक करना ही बनता है, क्योंकि प्रॉफिट नहीं बुक करोगे तो दिक्कत होगी, ठीक है। तो वो चीज़ है। तो आई होप आपको समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही। See you next session, till then bye.